हेलो डियर स्टूडेंट लास्ट लेक्चर में हमने एक्सराइज वन एके सिक्स कोशन किये थे अब करते हम आगे के कोशन Q7. A garment factory sold good worth ₹8,23,506. In the month of March, the sale proceeds for the first two weeks were ₹2,3,456 and ₹1,93,234. रुपीज what were the sale proceeds of the last two weeks? 7th question में ये बताया गया है के garment factory है उसने month March में ₹8,23,500 के अपने garments बेचे One month में 4 week होते हैं और first week में ₹2,3,456 रुपीज के garments बेचे और second week में ₹1,93,234 रुपीज के garment बेचे और हमसे पुछा है कि जो लास्ट के टू वीक बच गए उसमें उसने कितने रुपे के garments बेचे? Solution Factory sold in the March month is equal to Rs 8,23,506 रुपीज Factory sell in the first week is equal to Rs 2,3,456 है Factory sale in the second week is equal to Rs 1,93,234 रुपीज Factory sale of the last two weeks is equal to 8,23,506 minus backstart 2,03,456 rupees plus 1,93,234 total message जो first two की selling है weekly उसको क्या कर देंगे हम minus हमारे पास जो last में answer आएगा वो last two week की sale होगी is equal to 8,23,506 minus यानि अब इनको क्या करेंगे addition addition करने के बाद 3,96,690 अब इसमें से total message को क्या कर देंगे subtract कर देंगे is equal to 8,23,506 3,96,690 अब क्या करेंगे minus 6 में से 0 जाएगा 6 यहां से carry 10 10 में से 9 minus करेंगे तो क्या आएगा 1 यहां 4 बज गया यहां से carry लेंगे 14 14 में से 6 गया 8 यहां पर 2 बज गया यहां से carry ली यहां से 12 12 में से 6 जाएंगे तो 6 यहां 1 बज गया यहां से carry ली तो यहां के नहीं 11 11 में से 9 माइनस करेंगे तो 2 यहां पर 7 7 में से 3 गया 4 यह क्या अपना answer यह फैक्ट्री ने लास्ट टू वीक में कितने रुपे की selling की 426,816 रुपीज की यह अपना answer Question 8 A milk depot sell 657 liter of milk every day How much milk will it sell in one year? 8 question में given है कि एक दूद वाला है वो एक दीन में 657 liter दूद बेशता है और हमसे पूचा है कि वन एर में वो कितना दूद सेल करेगा Solution A milk depot sell milk in one day is equal to 657 liter A milk depot sell milk in 365 days is equal to 657 into 365 One year is equal to 365 days अब क्या करेंगे इन दोनों की multiply करने के बाद जो कुछ आएगा वो क्या होगा हमारा answer Multiplication आई 2,39,805 यहाँ पर लिखेंगे हम 2,39,805 liter यह क्या अपना answer Question 9 3,16,160 people visit a park in 256 days How many people visit in the park in one day 9 question में given है 3,16,160 people एक पार्क में विजिट करते हैं 256 days How many people visit in the park in one day यहाँ हम से पुछा है कि एक दिन में कितने लोग विजिट करते हैं पार्क में Solution people visit a park in 256 days Is equal to 3,16,160 People visit in a park in one day Is equal to 3,16,160 Upon यहाँ यहाँ डिवाइड कर देंगे 256 Question आएगा वो अपना answer होगा अब इसको डिवाइड करते हैं इन पे सप्रेक्ट करेंगे 6-6,0 यहाँ से कैरे लिए 11 11 में से 5 माइनस करेंगे तक इना बचाएगा 6, उपर से 1 लेके आएगे अब जाएगा 2 पे 2 से इसके मल्टिपलाई करते हैं 2,1 10,1 1 कैरी 4,1,5 यहाँ से कैरे लेंगे 11,11 में से माइनस 2 करेंगे तो 9 यहाँ पर बच गया है 9 9 में से 1 जाए 8 उपर से लेके 6 आप जाएगा 3 पे 768 यहाँ से कैरे लेंगे यहाँ 16,16 माइनस 8 8 यहाँ बच गया है 8,8 माइनस 6 2 8 माइनस 7 1 उपर से 0 अब कितने पे जाएगा 5 पे रिमेंडर जीरो पीपल विजिट इन ए पार्क इन वन डे इस इकल टू 1,235 यह अपना आंशर है 10 दा स्टूडेंट ओफ क्लास 6 ओफ ए स्कूल क्लेक्टिड 3,037,870 रूपीज फोर प्राइम मिनिस्टर रिलीफ फंड इव इच चाइल्ड कंट्रिबुटिड 225 रूपीज हाँ मैनी चिल्डरन एर इन दा स्कूल Question 10 में गीवन है कि सभी बच्चों ने मिलके प्राइम मिनिस्टर रिलीफ फंड में 3,037,800 रूपीज जमा किये Every child ने 225 रूपीज का कंट्रिबुटिड किया और हमसे पूछा है कि स्कूल में बच्चे कितने हैं हमें क्या निकाने हैं तोल स्टूडेंट निकालने हैं Solution Total Fund is equal to 3,037,875 रूपीज One child contributed is equal to 225 रूपीज Total student is equal to 3,037,875 रूपीज अपोन 225 अब क्या करेंगे 3,037,875 को 225 से डिवाइड करेंगे जो question आएगा वो क्या होगा अपना answer होगा Try yourself Multiple choice question Question 11 Convert 800 km 250 m 45 cm into cm As a numeral in the Indian system It is 11th question में जो digit दी गई है उनको convert करना है cm में और किसमें लिखना है Indian system में 11th question के 4th part है आप इनको convert करना उन सभी का addition करना जो answer आये इसमें टिक करना Try yourself इस type के question मैं पिछले lecture में करा चुकी हूँ Try yourself 12th question Multiple choice वाला question है यह नहीं हमारा answer ही नहीं 4 option में से है Question 12th A shopkeeper had 12 lakh rupees with him He placed order 455 air conditioner at 20,825 rupees each What will be the amount left with him after the purchase 12th question में गीवन है एक shopkeeper के पास 12 lakh rupees है उसने 55 air conditioner order करे है One air conditioner की cost है 20,825 rupees हमसे पूछा है कि 55 air conditioner खरिदने के बाद उसके पास कितना amount बचा है solution total money is equal to 12 lakh rupees One air conditioner cost is equal to 20,825 rupees 55 air conditioner cost is equal to 20,825 into 55 अब करेंगे हम इनकी multiplication यहां पर rough work हमने इन दोनों की multiplication की है is equal to multiplication आई है 11,45,375 total rupees मैं से minus कर देंगे 55 ac की cost minus कर देंगे यहां से carry लेंगे हुछ गर 10 10 मैंसे 5, -, 5 यहां पर 9, 9 मैं से 7 minus करेंगे 2, 9 मैंसे 3 – 6, 9 मैंसे 5 – 4, 9 मैंसे 4 – 5 마음 rupis तोप कीपर के पास 54,625 रुपीज बचे यह क्या अपना आंसर और इसमें ओप्शन इसमें ओप्शन सी यहाँ पर अपनी एक्सराइज खतम होती है नेक्स लेक्चर में करेंगे हम नेक्स एक्सराइज